निम्नलिखित में से भारत की संसद किससे मिलकर बनती है? ऑप्शन ए है लोकसभा, ऑप्शन बी है राज्यसभा, ऑप्शन सी है राष्ट्रपति, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। भारत की संसद राष्ट्रपति, लोकसभा तथा राज्यसभा से मिलकर बनती है। यह तीनों ही संसद के अंग हैं। भारत में संसद केंद्र सरकार का कौन सा अंग है? ऑप्शन ए कार्यकारी, ऑप्शन बी है मंत्रिमंडल, ऑप्शन सी है मंत्रिपरिषद, ऑप्शन डी है विधायी अंग। भारत में संसद केंद्र सरकार का एक विधायी अंग है। इस तरह से ऑप्शन डी सही उत्तर है। अब विधायी अंग इसलिए है कि भारत की संसद में ही विधेयक पास किए जाते हैं तथा उसके पश्चात राष्ट्रपति की स्वीकृति के द्वारा यही विधेयक अधिनियम बन जाता है और उसके पश्चात केंद्र सरकार की कार्यकारी जो संस्था है वो इसको लागू करती है। निम्न में से संसदीय प्रणाली को सरकार का कौन सा मॉडल कहते हैं? भारत में जो संसदीय प्रणाली की सरकार अपनाई गई है उसको सरकार का कौन सा मॉडल कहा जाता है? तो संसदीय प्रणाली को सरकार का वेस्टमिंस्टर मॉडल कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह विश्व के पश्चिम में विकसित हुई थी। भारत की संसद कहाँ पर स्थित है? हाल ही में भारत की नई संसद का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया है और यह भारत की जो नई संसद है वह दिल्ली में है और भारत की जो पुरानी संसद थी वह भी भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है। हाल ही में भारत की नई संसद का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? Option A Narendra Modi, option B है द्रौपदी मुर्मू जो कि राष्ट्रपति हैं, ऑप्शन सी है निर्मला सीतारमण जो कि वित्त मंत्री हैं, ऑप्शन डी है पीयूष गोयल जो कि कानून मंत्री हैं। हाल ही में भारत की नई संसद का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को द्वारा किया गया था और यह उद्घाटन 28 मई 2023 को किया गया। भारत की संसद से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। संसद केंद्र सरकार का विधायी अंग है, यानी कि जो भी विधेयक बनते हैं वो संसद में बनाए जाते हैं तथा राष्ट्रपति की स्वीकृति के द्वारा वह अधिनियम बनता है और वह भारत में पूरे देश में लागू होता है। संसदीय प्रणाली को सरकार का वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहते हैं। यह मेन तौर पर ब्रिटिश में विकसित हुआ था। भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था में संसद का विशिष्ट व एक केंद्रीय स्थान है क्योंकि इसमें अधिनियम बनते हैं। भारत की संसद लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति से मिलकर बनती है। हाल ही में भारत की नई संसद का उद्घाटन किया गया है और यह 28 मई 2023 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है और यह भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है। संविधान के किस भाग में संसद के गठन, उसकी संरचना, अवधि तथा संसद के सदस्यों की योग्यता के बारे में उल्लेख है?
बच्चों, भारत के संविधान के भाग पाँच में संसद के गठन, संरचना, अवधि इत्यादि का उल्लेख है। भाग दो में नागरिकता से संबंधित है, भाग तीन मौलिक अधिकारों से संबंधित है तथा भाग चार नीति निर्देशक सिद्धांतों से संबंधित है। ऑप्शन डी सही उत्तर है, भाग पाँच। भारत की नई संसद में लोकसभा अध्यक्ष की सीट के बगल में क्या रखा जाएगा? हाल ही में यह बहुत ही ज़्यादा न्यूज में था और भारत की जो नई संसद बनी है उसमें लोकसभा अध्यक्ष की सीट के बगल में हाल ही में सेंगोल रखा जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत की जो नई संसद है उसका आकार कैसा है? यह भी कई बार एग्जाम्स में आया हुआ है। जो हाल ही में एग्जाम हुए हैं, जो कि भारत की नई संसद का उद्घाटन हुआ है, यह महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और भारत की जो नई संसद है उसका आकार त्रिकोणीय है। अगला प्रश्न है, भारत में उन्नीस सौ चौवन के पहले राज्यसभा का क्या नाम था? संसद के दो सदन हैं, लोकसभा तथा राज्यसभा। वर्तमान में इसका नाम राज्यसभा है, लेकिन इसको उन्नीस सौ चौवन के पहले राज्य परिषद के नाम से जाना जाता था। इसको उच्च सदन भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रपति निम्न में से किस सदन का सदस्य होता है? लोकसभा का, ऑप्शन बी है विधानसभा का, या ऑप्शन सी राज्यसभा का। भारत का जो राष्ट्रपति है वह किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है, लेकिन यहीं पर एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है कि अगर किसी भी सदन का सदस्य नहीं है लेकिन वह भारत के दोनों सदनों के द्वारा पारित विधेयक को स्वीकृति प्रदान करता है और भारत की जो संसद है वह लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनी होती है। ये दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इनको आप नोट कर लीजिए। भारत में राज्यसभा और लोकसभा के नाम तथा उनके प्रतिनिधित्व के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। भारतीय संविधान के अनुसार भारत की संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा व राज्यसभा, जैसा कि हमने पिछले प्रश्नों में चर्चा किया है। उन्नीस सौ चौवन में राज्य परिषद एवं जनता का सदन के स्थान पर क्रमशः संसद के दोनों सदनों को राज्यसभा एवं लोकसभा शब्द के नाम से अपनाया गया। राज्यसभा को उच्च सदन भी कहते हैं। इसके साथ साथ लोकसभा को निचला सदन कहा जाता है। राज्यसभा में राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होते हैं। लोकसभा संपूर्ण रूप में भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करती है, यानी कि जो लोकसभा के सदस्य हुए वो जनता के द्वारा सीधे चुने जाते हैं। लेकिन वहीं पर देखा जाए तो राज्यसभा में राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होते हैं, जिनका चुनाव जनता के द्वारा सीधे तौर पर नहीं होता है। इस तरह से यह अप्रत्यक्ष चुनाव होता है। अगला प्रश्न है, संसद के द्वारा बनाया गया विधेयक तब तक विधि नहीं बन सकता है जब तक कि उसमें किस व्यक्ति की स्वीकृति नहीं मिल जाती है।
संसद के दोनों सदनों के द्वारा विधेयक पारित किया जाता है और यह विधेयक अधिनियम तभी बनता है जब भारत का राष्ट्रपति अपनी इसमें स्वीकृति दे देता है। इस तरह से विधेयक को अधिनियम बनने के लिए राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है। उसकी स्वीकृति के बिना कोई भी विधेयक अधिनियम नहीं बन सकता है। संसद के दोनों सत्रों का, दोनों सदनों का जो सत्र है उसको कौन आहूत करता है, यानी दोनों सदनों के सत्र को कौन बुलाता है? उपराष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति या लोकसभा अध्यक्ष। भारत का राष्ट्रपति दोनों सदनों का सत्र आहूत करता है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। ब्रिटेन की संसद निम्न में से किससे मिलकर बनी होती है? पिछले क्वेश्चन में हमने पढ़ा था कि भारत की जो संसद है वो लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति से मिलकर बनी होती है। वहीं पर ब्रिटेन की संसद House of Lords, House of Commons, British ताज यानी कि वहाँ का जो राजा या रानी होता है, इन तीनों से मिलकर बनी होती है। इस तरह से ऑप्शन डी सही उत्तर है। और जैसा कि ब्रिटेन की संसद में प्रावधान है वैसा ही हमारे भारत की संसद में भी है, क्योंकि हमने ब्रिटेन की संसदीय व्यवस्था को ही अपनाया है। ऑप्शन डी सही उत्तर है, उपरोक्त सभी। अमेरिका में विधानमंडल को किस नाम से जाना जाता है? यानी कि जो अमेरिका है वहाँ पर जो विधेयक बनाए जाते हैं, जो अधिनियम पारित होते हैं, उसको किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन ए सही उत्तर है। जैसे कि भारत में जो विधेयक बनाए जाते हैं वह संसद के दोनों सदनों में बनाए जाते हैं, उसी तरह अमेरिका की जो कांग्रेस है वहाँ पर विधेयक बनाए जाते हैं, इसलिए इसको विधानमंडल कहते हैं। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हम ब्रिटेन और अमेरिका की संसद के बारे में देख लेते हैं। जैसा कि ब्रिटेन की संसद ताज यानी कि राजा या रानी या House of Lords, House of Commons से मिलकर बनी होती है। अमेरिका का राष्ट्रपति विधानमंडल का महत्वपूर्ण अंग नहीं है। जैसे कि इसके विपरीत भारत में राष्ट्रपति संसद का एक महत्वपूर्ण अंग है। अमेरिका में विधानमंडल को कांग्रेस के नाम से जाना जाता है। कांग्रेस के अंतर्गत सीनेट ऊपरी सदन, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव निचला सदन आता है। जैसा कि अमेरिका में कांग्रेस है वैसे ही भारत में संसद है। वहाँ का ऊपरी सदन सीनेट है, भारत का ऊपरी सदन यानी उच्च सदन राज्यसभा है। अमेरिका का जो निचला सदन है वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव है। वैसे ही भारत का जो निचला सदन है वह लोकसभा है। इनसे कंपेयर करके, तुलना करके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
निम्न में से किस प्रकार की सरकार व्यवस्था में विधायी और कार्यकारी अंगों में परस्पर निर्भरता होती है? यानी कि जो सदस्य या जो संस्था विधि बनाती है और जो संस्था उनको लागू करती है, उनमें परस्पर निर्भरता किस प्रकार की सरकार व्यवस्था में होती है? तो यह संसदीय सरकार व्यवस्था है जिसमें सरकार की विधायी और कार्यकारी अंग दोनों की आपस में परस्पर निर्भरता होती है। यानी कि जो विधेयक पास करते हैं और जो विधेयक को लागू करते हैं वह सदस्य कई बार एक दूसरे के सदस्य होते हैं। जैसे कि भारत में जो भारत का मंत्रिमंडल के जो सदस्य हैं वह संसद के भी सदस्य हैं और एक दूसरे पर निर्भर करती है। जो कार्यकारी और विधायी परिषद है वो एक दूसरे पर निर्भर करती है। भारत की संसद के लोकसभा सदन को कौन विघटित कर सकता है? पहले तो यहाँ सबसे महत्वपूर्ण बात जानने वाली यह है कि भारत की जो राज्यसभा है उसका विघटन नहीं होता है। भारत की संसद में केवल लोकसभा का विघटन होता है और भारत की संसद का लोकसभा का विघटन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इस तरह से ऑप्शन बी सही उत्तर है, राष्ट्रपति। सरकार के विभिन्न अंग और उनके कार्यों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं, जैसा कि राष्ट्रपति दोनों सदनों का सत्र आहूत करता है, यानी दोनों सदनों को बुलाता है सत्र के लिए। राष्ट्रपति संसद का सत्रावसान भी कर सकता है। सत्रावसान का मतलब है कि सत्र की समाप्ति। लोकसभा को विघटित करने की शक्ति भी राष्ट्रपति में है, कोई अन्य व्यक्ति इसको विघटित नहीं कर सकता है। संसदीय सरकार व्यवस्था में विधायी व कार्यकारी अंगों में परस्पर निर्भरता होती है, यानी जो कार्यकारी अंगों यानी कार्यकारी संस्था के जो सदस्य होते हैं वही सदस्य विधायी यानी कि विधायी परिषद के सदस्य भी होते हैं। राष्ट्रपति पद्धति की सरकार में विधायी और कार्यकारी अंग अलग-अलग होते हैं, यानी कि इनमें परस्पर निर्भरता नहीं होती है। अमेरिकी राष्ट्रपति कांग्रेस का घटक नहीं है। कुछ महत्वपूर्ण जो तथ्य हम प्रश्नों के बीच में देखते हैं उनको आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए और इनका रिवीजन करते रहिए, यहीं से प्रश्न बनते हैं। अगला प्रश्न है, जब राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुलाता है तब उसकी अध्यक्षता कौन करता है? यह क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम्स में पूछा जाता है कि संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है। तो इसमें बच्चे कई बार गलती करते हैं और उसमें राष्ट्रपति को वो ऑप्शन टिक करके चले आते हैं क्योंकि वह दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को बुलाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। संयुक्त अधिवेशन का जो अध्यक्षता है वह संसद लोकसभा के लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। भारत में राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई है? ऑप्शन ए है पाँच सौ बावन सदस्य, ऑप्शन बी है चार सौ बहत्तर, ऑप्शन सी है तीन सौ चौहत्तर, ऑप्शन डी है दो सौ पचास। भारत में राज्यसभा की अधिकतम संख्या दो सौ पचास हो सकती है, इससे अधिक नहीं हो सकते। ऑप्शन डी सही उत्तर है। भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए अधिकतम कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है?
भारत की राज्यसभा में 250 सदस्य होते हैं, उनमें से 12 सदस्यों को भारत का राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है और यह विभिन्न क्षेत्रों में इनको उपलब्धि हासिल होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों के लिए सीटों के आवंटन का वर्णन करती है? तो यह भारत के संविधान की चौथी अनुसूची है जिसमें राज्यसभा में सीटों का वर्णन है, किस राज्य को कितनी सीटें मिलनी चाहिए। भारत में राष्ट्रपति किसकी सलाह पर लोकसभा का विघटन करता है? भारत में लोकसभा का विघटन होता है, राज्यसभा का विघटन नहीं होता है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है। भारत में राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा का विघटन करता है। यह कई बार पाँच वर्ष की समाप्ति पर होता है, क्योंकि उसके बाद नए चुनाव होते हैं और नया लोकसभा सदन बनता है। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं संसद के संबंधित में। भारत का राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाता है। संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। भारत में राज्यसभा की अधिकतम सीटों की संख्या है 250। वर्तमान में राज्यसभा में 245 सदस्य हैं। इनमें से दो सौ उनतीस सदस्य जो हैं राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं, लेकिन ये अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। चार जो सदस्य हैं वह संघ राज्य क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं और 12 सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। राष्ट्रपति राज्यसभा में अधिकतम 12 सदस्यों को ही मनोनीत कर सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। भारत में उत्तर प्रदेश राज्य सर्वाधिक राज्यसभा सीट वाला राज्य है। ऐसा क्यों? क्योंकि भारत में राज्य सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य भी उत्तर प्रदेश है और भारत में जनसंख्या के आधार पर राज्यसभा तथा लोकसभा में सीटों का बंटवारा किया गया है। प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति लोकसभा का विघटन करता है। ये जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं इनको बच्चों आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए और इनका रिवीजन करते रहिए। आपको यदि यह वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे बढ़ते हैं, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को और देखते हैं और उनके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। राष्ट्रपति किस क्षेत्र से संबंधित नागरिकों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है? यानी कि राष्ट्रपति यदि कुछ नागरिकों को राज्यसभा में मनोनीत करता है तो उनकी कुछ उपलब्धियां होनी चाहिए, जैसे कि साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान तथा कला के क्षेत्र में, इन तीनों ही क्षेत्र में उपलब्धियां होनी चाहिए, उनको राज्यसभा में मनोनीत किया जा सकता है। राज्यसभा के सदस्य निम्न में से किसके द्वारा चुने जाते हैं? ऑप्शन ए है विधानसभा सदस्य, ऑप्शन बी है विधान परिषद सदस्य, ऑप्शन सी है लोकसभा सदस्य, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। राज्यसभा के सदस्य पहले तो अप्रत्यक्ष रूप में चुने जाते हैं, यानी जनता सीधे इनका चुनाव नहीं करती है। राज्यों की जो विधानसभा के सदस्य हैं वही राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किस पद्धति के अनुसार होता है?
ऑप्शन ए है अनुपातिक प्रतिनिधित्व, ऑप्शन बी है एकल संक्रमण मत, ऑप्शन सी है गुप्त मतदान। तो ये तीनों ही कथन सत्य हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमण मत तथा गुप्त मतदान के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, अमेरिका के किस सदन में सदन संख्या में प्रत्येक राज्य का बराबर प्रतिनिधित्व है? बच्चों, भारत में जो दोनों ही सदनों में जनसंख्या के अनुसार राज्यों का प्रतिनिधित्व है, लेकिन अमेरिका में प्रत्येक राज्य का बराबर प्रतिनिधित्व है और वह है सीनेट। ऑप्शन ए सही उत्तर है। बच्चों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन दबाएं ताकि जो दस हज़ार प्रश्नों की महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है, इसका आने वाला वीडियो आपको नोटिफिकेशन के जरिए प्राप्त हो सके।